कि नोटे छप रही थी महंगाई बढ़ रही थी और नोटों के बंदल कहीं छिप जाते थे अरे तुम तो बहुत अच्छे हो तुरी साथ बात करनी है क्या मेरा यही गुना है कि ब्रस्ताचार्यों के दिन बुरे होते जा रहे हैं तुरे गुनाओं का काला चिठा मेरे पास है तुझे कानून की ठेकेदारी का लाइसेंस मिले छे साल हुए और उन छे सालों में तुने अपने लॉक अप में पांच लोगों को बेरहमी से मौत के घार उतार दिया कुछ लोगों तो पता नहीं क्या हो गया है आप ऐसी बात बोलोगे जिसे पाकिस्तान तालिया में जाए मुझे डर लगता है मैं जाता हूँ अगर साथो एक पांटे है तो रख तो गश्म कंगा महिया की घर में घुश कर बारूँगा साथो को साथ बारूँगा एक साथ बारूँगा अला रोक नाना मैं पिछना हूँ तो क्या मैं विकास पर बोल भी नहीं सकता हूँ क्या आपके बारे मैं सब जानता हूँ मैं कितने गुणगारों को छुड़ाया आपने और उनको छुड़ाने के लिए कितनी कीमत लिया आपने सब जानता हूँ कि क्यों भाइग मंनों राजनें ती आपकर रहे हो कि क्यों मुझे रिलजाम लगा लह यह इसे मसलों पर राजनें eram करो आघ है मोधी कहता है मैंने इतने घर बनाए उस पर भी बाध करना नहीं मोधी जूड बол रहा है सच बोल रहा है सही कह रहा है नही करोने भीएवाद मैं कहता हूं मैं िध्लक आपको कहना होगा चालो नहीं कर लौत है करोवीवाद कौन मना करता है जह रहा है कि आपने कुछ गलत किया और कुछ करने से पहले एक बार मुझसे बात तो कर ले थे आप अरे तुम तो कितने अच्छे हो, तेरे दादा मेरे यहां मज़ूरी करते थे, तेरी मा मेरे बरतन साफ करती थी हम हाथ मिलाना भी जानते हैं, हाथ उखाड़ना भी हम गांधी जी को भी बूछते हैं चंदर शेकर आज़ात को भी मैं भी पहले प्यार से समझाता हूँ फिर अत्यार से पहली तारीक थी तो क्याकार में खड़ेते परसूंग यह केस पूरे हिंदोस्तान के कमजोर और सताय हुए लोगों का है आज उन सब की नजरे आप पकड़ी हैं आप पर क्या आप उन्हें क्या देते हैं इंसाफ या तारीक